गुट इवनिंग इस्टुडेंट्स एडी ऑन्लाइन क्लासेस में आप सभी लोगों का स्वागत हैं तो सभी इस्टुडेंट्स फटापट से लाइव आ जाएं सभी इस्टुडेंट्स फटापट से लाइव आ जाएं और लाइव आते ही आप लोग वीडियो को लाइक करें शेयर करें ठीक है टाइम चेंज नहीं हुआ है टाइम आपका वही है छे बजे से आट बजे तक आपकी क्लास रहती थी तो वही टाइम आपका अब भी है ठीक है तो सभी इस्टुरेंट्स सबसे पहले जैसे जैसे आप लोग लाइव बन रहे हैं सबसे पहले आप लोग वीडियो को लाइक करें क्यों कि अ ओ ठीक है चलिए तो सभी इस तुरेंट फटावट से लाइव आ जाए ठीक है मॉर्निंग में सो कर रहा था नहीं नहीं मॉर्निंग में सो करने रहा था वो कुछ समझदार लोगों के बज़े से जान भूज के सो करवाय जा रहा था वैसो सो करने रहा था ठीक है चलिए गुड इवनिंग गुड इवनिंग हाँ बर्डे निकल चुका है दन्यवाद आप सभी लोगों कहां ठीक है बहुत मैसेजिज बहुत कॉल और बहुत प्यार आपका देखने को मिला ठीक है तो आप सभी स्टुवेंट्स का भहत बहुत धन्यवाद ठीक है बाकी पार्ट स्वेल्ट ही जैसे आप लोगों की सलेक्शन होते रहेगा वैसे ही पार्टि आपको घर पे हाँ मिलते रहीगी तीक है नहीं है नहीं नहीं आज संडे यह है ठीक है तुम्हारा संडे आज से स्टार्ट हो चुका है चलिए फटापट से आंसर दीजिए कोईशन आपकी स्क्रीन पर है कोईशन लिख के रहां इस्ट्रेंट आपका विश टाइफ ओफ कंप्यूटर यूजज असिंगल इंटेग्रे रहा है धन्यवाद धन्यवाद भई आप लोगों का ठीक है चलिए और संडी तो क्या का इस्ट्रेंट आपका ऐसा कंप्यूटर जिसमें सिंगल सेमी कंडेक्टर सेफ एज़ा सीपी यूज होता है तो आप लोग जानते हैं कि सुपर कंप्यूटर कैसा होता था आपका रू यूज हो पा रहा है तैस माइक्रो कंप्यूटर ठीक है तो आपका आंसर क्या जाएगा option D right answer होगा ठीक है correct answer क्या होगा इस्ट्रेंट आप लोगों का option D होगा तो यहां से कहने का मतलब कि आपको वो system या वो computer बताना था जिसके लिए आपका size बहुत कम होता है ठीक है option D त और share करें ज्यादा से ज्यादा ठीक है सर कंजूसो आफ कभी कभी online class वाले students को भी party दे दिया करो हां हां हमने कम बना किया है हम तो कह रहे हैं आओ देरदून आओ party लो हम तो खुद भी कह रहे हैं कि मिलके साथ में बैठके party करेंगे ठीक है जैसे भी cold hot जिस परकार की party चीओगी उस परकार की party मिलेगी तुम आओ तो देरदून पहले पहुंच हो तो ठीक है चलिए तो answer दीजी आगले question का the device whose symbol is seen 2v2 SCR inverse parallel connected कि उस device का नाम क्या होता है जिसका symbol आपके 2 SCR के कैसे inverse parallel combination को represent करता है कहने का मतलब क्या student आप लोगों का कि यहां से अगर हम बात भी करते हैं तो अगर single SCR की बात करते तो सिर्फ इस प्रकार से और यहां gate terminal होता पर यह कह रहा है कि इस प्रकार से device है आपका ठीक है तो यहां से क्या का student आपको कि ऐसा कोई device जो यह जिसका connection जिसका symbol आपका दो SCR के cross या parallel या inverse parallel combination को represent करता है तो कौन सा होता है student आपका अगर हम यहां से बात भी करते हैं यह होता है student आप लोगों का triak ठीक है कौन सा होता है student आपका triak होता है triode plus ac को represent करता है ठीक है कैसी device होती आपकी four layer की three terminals की device होती आपकी ठीक है इतना जो कि आपका कैसा होता है student आपका positive और negative दोनों half cycle के लिए क्या करता है operate करता है ठीक अगला question ठीक है तो यहां से answer mark कर लिजेगा answer क्या होगा आपका option B हमारा right answer होगा सभी student answer जरूर देते रहे हैं ठीक है सारे के सारे student answer जरूर देते रहे हैं और video को like और share जरूर करें which of the following transmits a large amount of data over multiple closely spaced data streams ठीक है कि वो कौन सी technology है या वो कौन सा method है जिससे आप क्या कर सकते हैं एक large amount के data को सारे के सारे question आपके किसी न किसी exam में आये हुए हैं हर question में उपर देखते रहे हैं आपका exam का नाम reflect करते रहेगा आपको UPRBNL 2021 का question है इस तुरेंट आपका question ने कहा क्या था कि वो technology जहां आप large amount का data multiple जो आपके closely spaced data stream में आप इसको transmit कर सकते हैं तो कौन सा होता है इस तुरेंट आपका OFDM जिसे हम कहते हैं orthogonal frequency division multiplexing frequency division multiplexing आ रही है इस तुरेंट आपकी multiplexing और multiple accessing दोनों में अंतर होता है इस तुरेंट आपका कि जैसे हम लोग FDMA पढ़ते हैं और FDM पढ़ते हैं दोनों technology में difference है तो इस difference को भी याद रखें तो answer क्या होगा यहां से option B होगा the relay contact so in the figure R ठीक है कि यहां पर यह जो relay contact आपका दिखाय गया है अगर यह clearly visual नहीं है तो इसको यहां पर बना दे रहे हैं यह कुछ इस परकार से था student आपका कि यहां से यह ऐसा और यह इस परकार से ऐसे रिपरजेंट है कि यह जो relay contact है यह किस या किसे रिपरजेंट कर रहा है ऐसा कुछ आपका symbol बनाय हुआ है तो जरह आप फटापट से answer दीजें यह आपका single pole double throw है यह single pole single throw है double pole double throw है यह double pole single throw है good evening good evening सभी student जैसे जैसे live आ रहे हैं आप लोग वीडियो को like और share करते रहे हैं और answer comment box में जरूर देते रहे हैं गलत हो सही हो कोई दिक्कत नहीं है बट answer जरूर देते रहे हैं student आप लोग तो यहां से क्या का student आपका यह symbol आपको पहचानना है तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं single pole double throw की तो single pole होगा student आप लोगों का तो यहां से कैसे होगा कि यह इस प्रकार से single pole और throw यहां पर double कह रहा है ठीके तो यह इस प्रकार से हो जाएगा वहीं single pole single throw की हम बात करते हैं तो जो design हमें बना कर दिया है ठीके यह जो चीज हमें बना कर दी है यह single pole और single throw को represent कर रही है फिर उसके बाद हमने बात की double pole double throw की तो double pole है student आपका तो कैसे हो जाएगा आपका यह आपका पहला pole यह आपका दूसरा pole यह आपका first throw और यह आप लोगों का second throw आपका फिर double pole single throw की बात करते हैं तो यह आपका पहला पोल, यह आपका सेकंड पोल, और यह हो जाएगा इस्टुरेंट आप लोगों का सिंगल थ्रो आपका, तो कहने का मतलब किया है कि रिले क्या होता इस्टुरेंट आपका, एक switching element होता है, जिसे हम लोग क्या करते हैं, बीच में connection के लिए use करते हैं, ठीक ह रिले क्या होता है, इस्टुरेंट यहाँ पर रिले की बात की, तो रिले क्या होता है, एक switching element होता है, electrical की इस्टुरेंट इस बात को जादा अच्छे से जानते होंगे, तो यहाँ पर यह जो symbol represent है, इस्टुरेंट आपका अगर हम देखते भी हैं, ठीक है, यह किसे represent कर रहा है, यह इस्टुरेंट आपका single pole, single throw को, ठीक है, यह किसे represent कर रहा है, single pole, single throw को, फिर यहाँ अगर हम बात करते हैं, तो यह आपका single pole, double throw को, ठीक है, फिर यही बात, अगर हम यहाँ देखते हैं, तो यह आपका double pole, double throw को represent कर रहा है, और यह इस्टुरेंट आप लोगों का this is double pole single throw को represent कर रहा है ठीक है इतना तो आंसर इसी तरह से आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में देते रहे हैं गलत हो सही हो कोई दिक्कत नहीं है बट अपने आप से कोसिज जरूर करें हर एक क्वेशन के आंसर देने की ठीक है और अभी भी कई इस्टुरेंट ऐसे हैं जिनोंने वीडियो को like नहीं किया है तो like करें वीडियो को और ज्यादा से ज्यादा share करें What are the characteristics of a co-axial cable कि co-axial cable की क्या characteristic होती है यह क्या property होती है It has twisted pair with sealed ठीक है या it has center conductor covered with a insulator then buried और solid outer conductor and then insulation इट हैज हैवियर इंसुलेशन देन मोस्टेबल्स यह इट हैज वल्नरेवल तो हाई फ्रिक्वेंशी इंटर फिरेंच तो जरह फटा उपड़ से आंसर दें आप लोग ऑफशन ए और बी में आंसर जा रहा है देखें आंसर वैरी करने लग गिया आप लोगों का तो यहां प्रकार का स्ट्रक्चर आप लोगों ने देखा भी होगा कि यह यहां से ठीक है और फिर यहां से इस प्रकार से यह आप लोगों का क्या होता है स्ट्रेंट को एक्सियल केबल का स्ट्रक्चर होता है सबसे पहले अगर हम जनरल बात करते हैं स्ट्रेंट यहां पर आपकी त कि अगर लोग देखेंगे तो इस अगर हम लेकर भी चले तो यह हमारी इस प्रकार से आपने देखा भी होगा कि यह क्या होता है भीच में पहले इंसुलेटर होता है फिर इंसुलेटर के बाहर अगर आप लोग देखेंगे तो इंसुलेटर के बाहर आपने देखा होगा कि यह इस प्रकार से क्या लगी होती है एक सेलिंग या एक जाली लगी होई होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं इस student आप लोगों का वो फिर से क्या लगा होता है इसके आउटर सर्फेस में यहां आप लोगों का एक insulation material लगा हुआ होता है तो आपका answer जो बनेगा that is option B हमारा क्या हो जाएगा right answer और correct answer होगा ठीके तो coaxial cable के physical structure पर based question था student आपका ठीके यहां पर यह जो question था आपका coaxial cable के physical structure पर बेश था ठीके इतना तो सभी student आज सभी question का answer B ही होगा हाँ ठीके सारे question का answer B होगा ऐसा किसी ने का नहीं है ठीके ऐसा हो रहा है तो एक coincidence है ठीके इतना तो यह student आप लोगों का क्या इस प्रकार से question आप लोगों का metallic या अगर आप बात कहीं कि physical structure पर बेश पूसता है तो अगले question पर आ जाएं और सभी student वीडियो को like और share जरूर करें अगला question कैसे लिख रहा आपको कि what does led stands for led क्या होता इस तुरेंट आपका अगर हम बात भी करते हैं तो this is l4 light ठीके e4 emitting ठीके और d4 diode ठीके simple simple question आज आप लोगों को देखने को मिल भी रहेंगे और सबसे अच्छी बात student की यह आपके आए हुए question है exam में तो क्या होता इस तुरेंट आप लोगों का light emitting display कुछ student option a दे रहे हैं option a में देख लो display लिखा हुआ है option d में देखोगे तो low energy display ठीके कोई मतलब भी नहीं है जिस बात का ठीके वहीं अगर हम option c को देखते हैं तो this is light emitting diode जो की क्या होता इस तुरेंट आप लोगों का एक optical source भी होता है अगर हम इसकी बात भी करते हैं तो this is also a optical source इसके symbol की अगर हम लोग बात करें इस तुरेंट तो कैसे होता है यह एक simple सा diode और अंतर कहां आता इस तुरेंट आपका कि यह आपका कैसे कर रहा होगा light को emit कर रहा होगा output या outward direction में किस principle पर वर्क करता है इस तुरेंट आपका Electroluminescence के principle पर वर्क करता है किस पर करता है Electroluminescence ठीके कि प्रिंसिपल पर ये क्या करता आपका work करता है अब electro luminisence क्या होता है कि एक ऐसी process जो क्या करती है आपकी क्या करती है student आपकी ये आपकी light energy को किस में change करता है इस student आप लोगों को या अगर हम बात करें light energy को नहीं यहां से अगर हम लोग देखते हैं कि यह आपका electrical energy को किस में change करता है, light energy में change करता है, तो क्या कहा कि electrical energy को किस में change करता है, इस student आपका light energy में change करता है, कैसी bias में work करता है, सिर्फ और सिर्फ आपके forward bias में work कर सकता है, ठीक है किस पर work करता है student आपका forward पर, reverse पर जो यहां पर current flow होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं dark current कहते हैं जिसे हम generally क्या कहते हैं leakage current या reverse saturation current कहते हैं ठीक है इतना बिलकुल very good तो इसी तरह से answer आप लोग comment box में देते रहे हैं बाकी की चीज़ें धिरी-धिरी discuss करते रहेंगे अगले question पर आ जाईए which of the following is the determination of temperature at which partial pressure of कि partial pressure किसका water wafer का is equals to its saturation value किस temperature पर determine किया जा सकता है यह which of the following is the determination ठीक है कि यह क्या define करता है इस तरहेंट उस temperature को जहां पर partial pressure आपका किसके equivalent होगा saturation value के ठीक है reverse bias में photodiod work करता है very good but teacher में नहीं आता है अच्छा ठीक है हाँ तुम खेलते रहो ठीक है तुम लगे रहो अपने कलवा और हलवा में ठीक है तुम question पर ध्यान मत देना रौसनी ठीक है चलिए आम आदमी party भी यहीं पढ़ने आगी photon current more than light current अच्छा photon current option A तो सभी student answer देते रहें कौन सा होता है student आपका यह होता आपका ओस हिंदी में देखकर पता भी चल रहा है due point measurement ठीक है कौन सा point होता है student आपका that is due point measurement option A होगा option D conductivity measurement है जो कि answer नहीं होगा ठीक है correct answer होगा that is option A होगा next question which type of duplex communication is used in mobile phones कि mobile phone में किस प्रकार का communication यूज होता है ठीक है ध्यान से देखेगा कि mobile phone में तो mobile phone में आप जानते हैं कि कुछ बात अगर आप यहां से कह रहे हैं तो इसका मतलब अगर आप किसी information को भेज रहे हैं आपने call किया ठीक है तो अगर आपने सामने वाले से कुछ कहा information अगर आपने भेजी यह information stand की तो same time पर सामने वाला भी कुछ भी कह सकता है आपको सुना सकता है और आप सुन भी सकते हैं ठीक है तो information send भी हो सकती है और information आपकी receive भी हो सकती है और कैसे इस्टुरेंट आप लोगों की दोनों की दोनों आपकी same time पर simultaneously है ठीक है दोनों की possible in full duplex communication ठीक है half duplex जो होता है student आपका वो कौन सा होता आपका जिससे आप लोग walkie talkie कहते हैं जो आपने normally army या force के पास देखा होगा police वालों के पास भी देखा होगा जो आपने देखा होगा कि police में जो जो सिपाई होते हैं जो officers होते हैं जन्रली इसका यूज करते हैं ठीक है तो वहाँ आपने देखा होगा कि या तो उससे channel पर सुन रहे होंगे या तो वो सिर्फ कह रहे होंगे वह ऐसा device जिससे आप एक ही टाइम पर सुन और बोल नहीं सकते हैं तो आपने का मतला बेज और रिसीव नहीं कर सकते हैं सेम टाइम पर आई बात समझ में अगला question ठीक है तो लक्ष्य बैच electronics की classes start हो चुकी आपकी ठीक है जिसमें जो परजेंटी सब्जेक्ट आपका चल रहा है digital electronics में hamming code का question आज भी हमने practice किया था signal and system में ठीक है हम लोग signal multiplication को आज किये थे basic electrical में आपका introductory part चल रहा है ठीक है हिंदी आप लोगों की चल रही है student ठीक है इसी प्रकार से आप लोगों का human values की class चल रही है ठीक है और साथ के साथ आपका renewal energy resources की classes भी आपकी चल रही है तो लगवग डेली आपकी साथ से आठ गंटे की classes हो रही है regular तो आप लोग यहां पर भी जादा से जादा ज्वाइन कर सकते हैं चीजों को और detail में समझने के लिए used in communication system hello hello हमेज़ा बोलता रहता है हाँ वो बोलता नहीं रहता है उस सामने वाला और hello hello नहीं बोलता है सब्सक्राड़ी बात ठीक है उसमें कभी आप खड़े रहकर देखना किसी भी जो आपके पुलिस में person होंगे उनके सामने खड़े रहके देखेगा उसमें कुछ important बातें ही वो कह रहे होंगे आपकी तरह दांत दिखा कर वो hello hello नहीं कह रहे होंगे ठीक है किस subject में आते हैं ये question ये आते हैं आपके quality में ठीक है ये question आपके quality के है quality में नया syllabus add हुआ है उसी के सारे question है ठीक है इतने समझदार तो तुम होंगे इसलिए सबसे उपर लिखा था कि ताकि तुमारी आखो पे ये बात चुबे जरूर ठीक है कि उपर क्या लिखा हुआ है तो इसलिए ध्यान से देखें और उसके बाद पूछें कि कौन से subject का है ठीक है डुपलेक्स और डिपलेक्स में क्या difference होता है जैसे सुमन कुमारी और सुमन कुमार में difference होता है वैसे ही डुपलेक्स और डुपलेक्सी में difference होता है same difference है ठीक है कि जैसे सुमन कुमार और सुमन कुमारी आये दोनों में अंतर तो वैसे डुपलेक्स और डुपलेक् बहुत बहुत धन्यवाद अब तो हमें पार्टियां भी कहने लगें कि हम अच्छा पढ़ाते हैं तो इसका मतलब वह समय ज्यादा दूर नहीं है जब मुख्यमंत्री पद के उम्मिद्वार हम ही होंगे उत्रखंड से आम आदमी पार्टी से ठीक है सर आफ अच्छा एटनिवेशन एंड इमेजनरी फेज कॉंस्टेंट अच्छा कोईशन का अंसर दे रहे हों अच्छा ठीक है तो देखें कोईशन के लिगर आपका कि रियल पार्ट और प्रोपेगेशन कॉंस्टेंट सोज तो सबसे पहली बात कि रियल और इमेजनरी तो बीटा होता है यह आप लोगों की क्या होती इस्टूरेंट आप लोगों की प्रोपेगेशन एक्क्वेशन होती है जहां पर अगर हम जनरली बात भी करें इस्टूरेंट तो यह जो गामा होता है यह आप लोगों का क्या होता इस्टूरेंट आपका इस प्रोपेगेशन ठीक है फिर अगली बात जब हम करते हैं इस्टूरेंट तो यहाँ पर alpha को अगर हम दोग देखते हैं तो यह होता है इस्टूरेंट आपका attenuation constant ठीक है यह क्या होता आपका attenuation constant होता है और यही इस equation के क्या इस्टूरेंट आपका real part भी है ठीक है यह क्या आपका real part है बही इमेजनरी पार्ट कौन सा होगा जहांपर J होगा या आईटा अटा होगा कोई ऐसरर्प होगे इमेजनरी का तो यहाँ से अगली बात आती है कि beta क्या होता इस्टूरेंट आपका यह होता आपका phase ऐस कांच्टेंट ठीग है यह किया इस तूरेंट आपका फेसि कांस्टेंड है या आप कह सकते हैं तो यही से अगर हम इसके बाई पर रही बात आप लिग सकते हैं यह किया आप लोगों का इसी प्रकार से जब आप भी होता है जहां पर लेम्डा की बात करते हैं तो तरंग दैर्द्या या वेव लेंथ को इंडिकेट करता है तो बेसिक फिजिक्स का क्वेशन है जन्रली अगर आप देखोगे हैं ठीक है क्या होता आप लोगों का basic physics का question है क्या चल रहा है ये सर आप उत्राखंड हो ये संगर्ष कीज़े हम आपके साथ है हाँ चाहे रहते तुम UP में हो, BR में हो संगर्ष करने तुम उत्राखंड जरूर आओगे ठीके इतने अच्छे तो तुम जरूर हो ठीके तुम अपनी गली के बगल वाले आदमी के लिए ना करो संगर्ष अरे वो तो छोड़ो तुम अपने लिए ना करो संगर्ष किसी दूसरे की बात को तो छोड़ो तो क्या होता है वही आपका जो आपका real part है that is a attenuation constraint छीननस इस्तिरांक होता है option B अपना right answer आजाएगा सर आप बहुत मस्ट पढ़ाते हैं आपकी class करता हूँ अच्छा बहुत बहुत धन्यवाद आपका ठीके हाँ ये रोष्णी जो है ना ठीके ये अपनी रोष्णी इतनी जादा बिखेर रही है आजकल ठीके हमें समझ नहीं आता ही कि ये हमारे पीछे पढ़े हुए हैं ठीके ये सही में अपनी रोष्णी बिखेर रहे हैं ठीके कभी-कभी मेरा मन पता क्या करता है इन से पूछने को जैसे वो मूवी जोने पूछता है पूछते हैं जैसे कि तुम्हें मुझसे प्रॉब्लम क्या है तो मुझे भी इन से यही क्वेशन पूछने का मतलमन करता है कि एक तो हो गया यह कल्वा इनके नाम से तो हमारे दिमाग में हल्वाई आता है वैसे कि तुम्हें problem क्या है ठीक है सर डुप्लेक्सर और डिप्लेक्सर में क्या difference है बता दीजे ना बताये तो अभी कहा तो ठीक है अभी थोड़ी देर पहले बताये तो था प्लेलिस्ट बनाई है प्लेलिस्ट बनी वी है भई हम भी आपके पडूसी है ना ऐसे पडूसी नीची है हमें ऐसे पडूसी को चुपके से पत्थर मारे जाते हैं याद रखना है ठीक है अगले question का answer दें भई अच्छे गु रहे हैं ठीक है ठीक है डीक है अपकेशानर देते में बोलड़े की नेन्म डी ठाइन्जिस्टर ट्री फईन इस सब्सक्राइब की कॉम्मन ट्रांजिस्टर की जो थीन लीड होती है तो बस यही रही है जीवन में बताने को कि इसरों के exam में ऐसा भी question पूछा गया था तो कौन सी होती हैं आपकी E, B, C आपको सिखाए भी है कि जैसे हम A, B, C याद रखते हैं आपको transistor में E, B, C याद रखना है E indicate करता आप लोगों का emitter को ठीकर ये क्या indicate करता है is student आपको this is emitter B represents base ठीकर और C represents करता आपके collector को ठीकर C क्या होता है is student आपका collector होता है ठीकर तो अपना answer क्या आजाएगा collector, base, emitter exam में गल्ती कहा ओती है? बेस पड़ा, कलेक्टर पड़ा, ठीक है, या फिर एमिटर पड़ा और कलेक्टर पड़ा, ये बायस की जगह बेस पढ़ लिया जाता है जल्द बाजी में, तो ऐसी गलती ना करें, थोड़ा सा question को या option को ध्यान से देख लें कि वो लिख क्या रहा है, ठीक है, हाँ, option D क्या हो जाएगा, आपका right answer हो जाएगा, चलो अगले question पर आज जब जब फटापट से और answer दो, connecting a lead from the negative to the positive of a battery will produce, कि अगर एक battery के, ऐसा कोई battery है, ठीक है, यहाँ से क्या कहा, कि इस प्रकार से battery है, इसके positive और negative lead को connect कर दिया जाए, ठीक है, तो it will produce, high resistance को produce करेगा, short circuit produce करेगा, low current produce करेगा, यह high current path को produce करेगा, ठीक है, collector सबसे बड़ा होता है, हाँ, ठीक है, तो चलिए जरा answer दीजे, अच्छा, ठीक है, option B, very good, come lazy, ठीक है, तो क्या होगा भई, घर में एक काम करके देखना, ठीक है, तुम बैटरी मत लेना, ऐसा करना और कोशिस करना कि मोटी वायर ले ठीक है, switch के दोनों end पर same wire को डाल देना, देखना कैसा धमाका होता है, पूरी धीपा वाली एक ही दिन में याद आ जाएगी, ठीक है, तो क्या होगा, इस तुरेंट आपका कि अगर हम positive और negative lead को connect कर देंगे, तो it will get short circuit, कि वो कैसा हो जाएगा, इस तुरेंट आप लोगों को लगा के देखना, क्या वो open circuit होगा, धमाका होगा तगड़ा, क्यों धमाका होता है, क्योंकि एक बहुत minor duration के लिए एक high current flow कर जाता है, और high current के कारणी वहाँ पर एक sparking, यह आप कह सकते हैं कि short circuit जिसे हम कहते हैं, ठीक है, अगला question, तो basic सा question है, फटापट से answer दें, इस overall जो resistance आएगा, वो कैसा आएगा, दोनों का algebraic sum आएगा, इसका मतलब जो overall resistance आएगा, वो कैसा आएगा instrument आपका बढ़ कर value आएगी, तो इस question में कुछ बताने लाइग नहीं है, option A आपका answer हो जाएगा, यह question अच्छा है, जड़ा पैसान होगी है, घड़ी की तरह जो दिख करते रहती होगी, ठीक है, इतने minor second के लिए होती है कि आप define भी नहीं कर सकते होगी, current ठीक इतने, जड़ा यह बताईए कि यह क्या चीज को indicate कर रहा है, ठीक है, क्या लिख रहा है कि identify the name of the instrument shown in the figure, ऐसा question अक्सर exam में exactly बना कर दिया हुआ था, कि यह किसे represent कर रहा है, option A और B, अधिक है, sir this class PDF, actually अभी इस class का PDF कहीं पर भी नहीं जा रहा है, ठीक है, sir मैंने, technical team, तो जड़ा answer दीजिए, यह क्या indicate कर रहा है, ठीक है, ध्यान से देखेगा जड़ा, और answer दीजिए, identify the name of instruments, shown in the figure, ठीक है, यह जो instrument है, यह किसे indicate कर रहा है, तो यहाँ, यह जो instrument है, instrument आपका, यह आपकी बीच में swing आपको दिख रही होगी, यह instrument आप लोगों का dial, gauze, type, displacement, transducer, ऐसा कोई भी device को, practical device को, क्योंकि online exam है, यह दिक्कत तब तक बनाने की होती थी, student जब तक offline exam होता था, online exam में क्या है, कि directly picture को ही upload करना होता है, तो examiner इस प्रकार के questions को बहुत पूसरा है, तो यह जो है, student आप लोगों का dial, gauze, type, displacement, transducer है, ठीक है, इतना cavity type का भी जो pressure, transducer होता है, वो भी कुछ इसी प्रकार का, इसी save का इस प्रकार से होता, अगर हम लेकर भी चलें, कि यहां से गर हम generalी बात भी करते हैं, तो कुछ ऐसी ही save का आपका होता है, ठीक है, यहां से इसके लिए cable होती है, आई बात समझ में, तो option A होगा, अगला question, which of the following is not related to the tachometer, control system में भी पढ़ा होगा, और electrical की instrument तो इस term से बहुत जादा familiar होगे, बाकी instrument में भी पढ़ा होगा, अच्छा, धन्यवाद रबतार जी आपका, ठीक है, ऐसा न हो कि आपके हाथ थक जाएं, इस बात को लिखते लिखते, ठीक है, तो हाथ को थकाना तो जरूर है, पर questions को करने में, ठीक है, very very good evening, पूर्ती बैन, और तो कोई इने दिखाईनी class में, कोटा दिने शी को, बस इने इनकी पूर्ती बैन दिखी, इतने बड़े इंसान सामने खड़ें, वो ना दिखे, चल कि टैको मीटर से related निम्न में से कौन है, टैको मीटर आप लोगों का, जब आपका rotation में होता है, कोई भी machine आपका, उसकी rotational speed को calculate करने के लिए, उसकी rotational speed को measure करने का काम करता है, और दूसरी बात, किस में measure करता आप लोगों का, rotation per minute में, RPM में आपका measure करता है, ठीक है, revolution जब किस में होता है, ठीक है, device stationary नहीं होगा, तब आपका count करता है, ठीक इतना, अब बात आई आप लोगों की four stroke की, तो four stroke तो directly कहां लेकर चल गया, आपका engine की तरफ लेकर चल गया, जब कि यहाँ engine की बात नहीं हो रही थी, यहाँ पर rotating machine की बात हो रही थी, तो अपना जो answer आएग ठीक है, इतना, sir, what is the meaning of option C, option C, four stroke, two stroke, engine आपने पढ़े होंगे, basic mechanical में, sir, recorded में boring light थी, but live में good sense of humor है, मतलब, चलिए, अगले question पर आजाईए और answer देते रहे हैं, ठीक है, सभी student answer देते रहे हैं, और वीडियो को like और share जरूर करते रहे हैं, और जितने भी नए student हैं, आप लोग channel को subscribe जरूर करें भई, ठीक हैं, तो अगले question पर आजाईए, in which of the following is the length considered, ठीक है, UPRVNL 2021 का question है, कि निम्न में से किसके लिए ये link क्या होता है, तो कई student को ये question देखकर पता क्या लगा था, कि question गलत लिखा गया है, ठीक है, sir, हिंदी मे क्या लिखा है, लिंट को निम्न लिखित में से किसमे माना जाता है, ये लिखा है, हिंदी पंडी नहीं आती है, आप लोगों को, अच्छा, इस टॉर्क है लिखा हुआ, वो लिखने वाले की गलती हो गई होगी, ठीक है, फोर इस टॉर्क होना था, इतने समझदार तो तुम होई ही, ठीक है, चलो भई, जड़ा आंसर दीजिए, गूड इवनिंग, गूड इवनिंग, क्या लिखे रहा है, क्वेशन आपका, कि लिंट is considered as, तो आपका प्रोग्रामिंग से, बेसिक आफ प्रोग्रामिंग से, क्वेशन था इस टॉर्क है, लिंट क्या होता है, इस टुरेंट आप लोगों का एक एक एनलाइजिंग टूल होता है, ठीक है, क्या होता आपका एक एनलाइजिंग टूल होता आपका, तो आंसर क्या आजाएगा, that is option B आजाएगा, कि लिंट is an analyzing tool, ठीक है, इतना अच्छा quality नहीं रहती है, अच्छा, ठीक है, next question, लिंट का मतलब क्या होता है, ठीक है, ठीक है, चलिए, फटाबट से answer दीजिए, सभी students answer देते रहे हैं, और वीडियो को like और share जरूर करते रहे हैं, basic basic question, अगला question जो आपका है, वो isro का है, question लिख रहा है, which is not a common value of resistance, तो जरा answer दीजिए, देखते हैं, इस question का answer क्या आता है, मेरा सही था, हाँ, अच्छी बात है, जरा फटाबट से answer दीजिए, analyzing tool, ठीक है, क्या होता है, which is not a common value of resistance, कि resistance का common value कौन सा है, है या नहीं है, नहीं है, बताना है, not है, not बताना है, तो देख लो, option B answer आने लगा है, अगर जरा थोड़ी देर के लिए आप लोग 2K7 का मतलब क्या instrument आप लोगों का, ठीक है, तो यहां से 2K7 को भी बताना है, 1M8 का मतलब क्या है, इसके meaning को बताईए जरा, तो जरा सभी instrument कोशिच कीजिए कि इसका meaning क्या है, ठीक है, तो यह अगर हम लोग बात भी करते हैं, तो यह क्या instrument आप लोगों का, this is 2700, ठीक है, ब सकते हैं, इसी बात को आप कैसे लिख सकते हैं, या तो आप 2.7 किलो ओम लिख लीजे, या फिर क्या आएगा, 2700 ओम आएगा, ऐसे इसी बात को हम 1.8 मेगा ओम भी लिख सकते हैं, ठीक है, 330 आर जो है, that is 330 ओम को रिपरजेंट करता है, ठीक है, ध्यान से देखेगा, ठीक है फिर अगली बात क्या कहीं कि 4K4, यह जो है, इस तुरेंट आप लोगों की, यह तीनों जो हैं आपके, यह आपके commercially available resistance है, ठीक है, यह कहां आपके, market में जो resistance available होते हैं, ठीक है, क्या का आप लोगों का, market में जो standard available resistance है, उनकी values represented है, जवकि 4K4, ऐसा कोई भी specific resistance या specific value का resistance न नहीं है, ठीक है, renewable source of energy, ठीक है, electronics के batch में तो अभी start ही है, बाकी के batch में, तो देखकर ही पता चलेगा, तो आगे बढ़ते हैं, instrument हम लोग अगले question पर, ज़र अफटाफट से answer दीजे, सभी instruments, ठीक है, फाल तु चैट ना करो, बिल्कुँ सही का, ठीक है, ये कोई समझदार इंसान है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अगले question पर आ जाईए, और पढ़िए question को, और answer दीजे ज़रा, क्या लिख रहा है question आपको, कि if a small value of capacitor is connected in parallel with the, ठीक है, कि ये c1 और यहां से, ये c2 को क्या किया ग है, समानतर करम में जोड़ा गया है, the combined capacitance will be, कि c1 greater than आपका c2 से, कि c2 एक भहुत कम value का capacitance है, parallel में हम लोग जानते हैं, इस तुरेंट, कि जो आपका equivalent capacitance आएगा, that is equals to c1 plus c2, दोनों का क्या होगा, आपका ये तीनों का चारों का जितनी भी ब्रांचीज है, algebraic sum होगा, तो जो आपका overall capacitance आपका निकल कर आएगा, वो कैसा आएगा, हमें सा high value का आएगा, जैसे resistance में series का case होता है, वैसे ही capacitance में आपका parallel combination का case होता है, ठीक है, चलिए, next question पर आजाईए और ध्यान से देखिए, काले रंग में दिखाए गए परतिरोधक को कहते हैं, तो अगर सही से ना द दिखा देते हैं, कि ये इस प्रकार से, इस resistance की बात कर रहा है, ठीक है, ये हमारा क्या है, यहाँ पर transistor circuit है, ये हमारा क्या है, यहाँ से output है, ठीक है, फिर यहाँ से अगर हम लोग देखते हैं, तो एक resistance ये इस प्रकार से connected है, और एक आप लोगों का नीचे connected है, यहाँ, त करता है ठीक है new offline batches आपके मार्च से start होंगे भई ठीक है सारी branches के लिए वो मार्च से start होंगे तो option B answer दे रहे हैं काफी student कि emitter feedback register है ठीक है जरह सभी student answer दे option C भी answer आने लगा है ठीक है तो आपने को क्या बताना है student आपका यह black shaded register बताने कि यह क्या indicate कर रहा है अगर हम इस circuit का AC analysis करते हैं तो हम लोग जानते हैं कि DC source क्या हो जाएगा ground तो यह जो resistance है यह कहां connect हो जाएगा आपका output side में connect हो जाएगा और output side में जो resistance connected होता वो कौन सा होता आपका load resistance होता है तो it means यह clear instrument आपका यह जो resistance आप लोगों का connected है यह क्या होगा student आप लोगों का load register होगा option D आएगा ना तो option B answer है ठीक है और ना ही option C answer है bypass अगर होता आपका तो यहां होता ठीक है emitter पर होता वहीं अगर हम इसकी बात करते हैं तो यह आपका feedback register है और कैसा feedback है यह भी देख लीजिए कि collector से कहां जारा आपका base पर तो collector to base feedback register होता कौन यह वाला यह जो है instrument आप लोगों का यह ध्यान रखिएगा यह किसे indicate कर रहा है यहां से अगर हम लोग लेकर भी चलते हैं यह represent कर रहा आपके load register को यह क्या आप लोगों का this is load register ठीक है यह क्या represent कर रहा है तो चीजों को थोड़ा सा ध्यान से देखें और फिर answer उसी के हिसाब से देते रहे instrument आप लोग ठीक है तो अगले question पर आ यह अगले question को देखें जरा और answer दीजिए कोशिच कीजिए answer देने की ठीक है हाँ basic basic question और तब भी देखो गलती कर जा रहे हो ठीक है तो चलिए अगले question पर आ जाईए जरा which of the following is equivalent to the drain terminal of JFET when comparison with BJT ठीक है तो हम लोग जानते हैं instrument आपका कि BJT हो ठीक है अगर हम यहां से BJT लिखें और यहां हम लोग field effect transistor लिखते हैं तो दोनों की दोनों कैसे होती instrument आपकी three terminals की device होती हैं BJT के अगर हम लोग बात करते हैं तो BJT का पहला terminal emitter फिर आपका base ठीक है और फिर आप लोगों का collector ठीक है analogy का chart आप लोगों को जब class में चीजें पढ़ाई भी थी तब भी बताया था तो यहां से अगर आप देखेंगे भी student आपका तो emitter जो होता है base तो हम लोग सभी लोग जानते हैं कि base किसके equivalent आता आपका gate के equivalent आता है collector की जब बात आती है तो किसके equivalent होता आपका drain के equivalent होता है और emitter जो होता वो किसके equivalent होता आपका source के equivalent होता है तो यहाँ हम अपने question का answer directly देख सकते हैं student, कि क्या answer बनेगा अपना, ठीक है यह इस प्रकार से के एक दूसरे के analogious होते हैं, analogious कहने का मतलब student आपका कि emitter, electrons को emit करता है, तो यहाँ majority charge carrier का source होता है, base हमारा charge carrier के flow को control करता है, तो यहाँ gate भी आपके charge carrier के flow को control करता है, collector में क्या होता था, charge carrier आपका store होता था, collect होता था, और drain क्या करता है, कि जो charge carrier आ रहाए सोड से, उसे drain करने का या उसे बाहर निकालने का काम करता है, sir book available or not for, अभी available है, ठीके book available है, आप चाहें तो मंगा सकते हैं, ठीके, तो अब यहाँ से answer क्या बनेगा student, हमें पूछा क्या था, हमें पूछा था drain, तो drain किसके equivalent है, यहाँ आप देख सकते हैं, कि drain is equivalent to the collector terminal, ठीके, तो यह किसके equivalent होता है, student आप लोगों का, collector terminal के equivalent होता है, ठीके, आई बात समझ में, तो अगले question पर आ जाईए, और answer इसी तरह से देते रहे हैं सभी student, ठीके, जरह next question पर आईए, चलिए answer दीजे जरह फटापड से, ठीके, which of the following is the correct gain of the positive feedback amplifier, तो आपने amplifier में भी पढ़ी है ये बात, और control system में भी पढ़ी होगी, ठीके, कि positive feedback देने पर, ठीके, amplifier का gain कैसा हो जाता है, कुल मिलाकर कहने का मतलब क्या है, कि यहाँ से, आपका ये input है, ठीके, अगर हम लोग जंदली बात भी करें, यह आपका क्य गया था, यहाँ से अगर हम देखते हैं, कि this is input, यहाँ से आप लोगों का ये क्या हो गया, this is amplifier, ठीके, और ये आप लोगों का output, ठीक, अब हमने क्या कहा कि यहाँ से feedback connect किया गया, this is feedback network, और कैसा feedback दिया गया, student आप लोगों का, ये जो feedback दिया गया, this is positive, ठीके, यहाँ पर अब आप कहेंगे कि sir, बीटा क्या है आपका, तो यहाँ अगर हम लोग जन्दली बात भी करते हैं, student, ठीके, तो बीटा क्या होता, आप लोगों का ध्यान से देखेगा, ठीके, ये अगर हम लोग जन्दली बात भी करते हैं, तो बीटा आपका represent करता है feedback factor को, ये क्या होता student आपका this is feedback factor, ठीके, ये क्या होता है feedback factor होता है, V0 के अगर मैं बात करता हूँ, तो this is output voltage, ठीके, फिर इसी प्रकार से अगर हम लोग बात करते हैं VF की, तो ये होता student आपका feedback का voltage, तो theoretical question पूछता भी है कि feedback voltage is, तो हमेशा कैसे होता है, less than 1 होता, ये feedback factor is always less than 1, तो हमेशा ए में बिठा कर याद रखेगा, कि अगर feedback यहाँ positive होगा, तो gain हमेशा क्या होगा आप लोगों का, बढ़ेगा, gain हमेशा कैसे होगा, improve होगा, और gain improve होगा, तो system की stability हमेशा क्या होगी, घटेगी, stability घटने का मतलब क्या student आपका, कि आपके oscillations बढ़ेंगे, ठीके क्या हो जाए इस तुरेंट आपका, oscillations improve हो जाएंगे, oscillations बढ़ जाएंगे, और oscillations बढ़ने के कारण ही, positive feedback जो use होता है, वो कहां use होता है, यह amplifier में, अगर मैं positive feedback को apply कर रहा हूँ, तो यह क्या बनकर आता इस तुरेंट आपका, this is oscillator circuit, कि यह क्या होता आप लोगों का, oscillator circuit होता है, तो कहन इस तुरेंट आप लोगों का, यहां से अगर हम देखेंगे, अच्छा एक और shortcut याद रखेगा, कि यह अगर positive है, तो denominator हमेशा कैसे होगा, आपका, negative होगा, तो अपना जो answer आएगा, that is option, A हमारा right answer होगा, ठीक है इतना, भाई किसी को कोई doubt हो, या ऐसा लग रहा हो कहीं प आप लोगों का, open loop, gain, ठीक है, बीटा तो हम लोग देखी चुके हैं, कि बीटा क्या था आपका, this is feedback factor, यह क्या होता, आपका feedback factor होता है, AVF क्या होता, आपका gain with feedback, ठीक है, यह कैसा होता है, इस तुरेंट आप लोगों का, this is gain with feedback, कि feedback के साथ gain, तो अपना answer क्या रहा, आपक gain आपका बढ़ेगा, तो आपका bandwidth automatically घटेगा, क्योंकि inversely proportional होते हैं, एक दूसरे के, अगला question, अगला question, communication system से है, basic सा question, हाँ, one plus a beta sacrifice factor होता है, और a into beta सिर्फ पुछेगा, तो यह loop gain होता है, ठीक है, चलिए अगले question पर आजाईए, sir, book को purchase कैसे करें, book को purchase करने के लिए, एक आपका UPI आप कर सकते हैं, या account pay आप कर सकते हैं, वो payment करने के बाद, वो received, और अपना full address आपको एक number पर WhatsApp करना है, तो आप एक काम कीजिएगा, कल तो Sunday है, मंडे को सुबह 9 बजे के बाद, आप help line number फिर call कीजिएगा, मैं आपको पूरा detail दे देंगे, ठीक है, अच्छा, option D आएगा, very good, देखेगा, what is the minimum sampling rate to avoid allizing, allizing का मतलब होता है, दो signal का overlap होना, एक दूसरे को overlap करना, तो allizing को बचने के लिए, या allizing से बचने के लिए, हम लोग जनरली क्या करते हैं, student, over sampling को prefer करते हैं, ठीक है, हम क्या prefer करते हैं, over sampling क या फिर आप कह सकते हैं कि sampling theorem, आपकी satisfy होनी चाहिए, कि कम से कम जो sampling frequency हो, that is, must be, is exactly equals to twice of the maximum message signal frequency, ठीक है, अब बात आती है कि सर, message signal frequency कैसे देखेंगे, हमारा signal कैसे अगर हम देखते भी हैं, कि x of t is equals to, ये student, आप लोगों का 10 cos, ठीक है, 400 pi t, ये equation given है, और अगर हम यहीं से आप से कहते हैं, कि जो standard equation होती है, इस student आपकी, ठीक है, अगर हम standard equation की बात करते हैं, किसी function के लिए, f of t के लिए, तो ये कैसा आता है, student आपका, vm into cos of 2 pi f into t, तो इसका मतलब कि इस student आप लोगों का, अगर हम दोनों को compare करते हैं, ठीक है तो 2 pi f की जगे पर क्या है, 400 pi, तो इसका मतलब किया है आपका, कि 2 pi fm, जो आपकी message signal frequency, that is equals to 400 pi, और आप लोग चाहें, तो directly, 2 f, वहीं, pi से pi गिया, और 2 fm तो हमें चाहिए हैं, तो ये कितना आ जाएगा, ये आप लोगों का simple sampling frequency हो जाएगा, तो this is equals to 400 hertz, कितना आएगा, कितना आप लोगों का, that is equals to 400 hertz आपका निकल के आएगा, तो option D हमारा क्या हो जाएगा, यहां से, right answer हो जाएगा, correct answer हो जाएगा, तो simple सा question था, अगले question पर आजाईए, ठीक है, next question पर आजाईए, और फटाफट से answer दीजे जरा, सभी student answer देते रहें, इस question ने उड़ा दिया ह हमको, basic सा question था आपका, bandwidth होता है न सर, बिलकुल bandwidth होता है, किस case में, अगर आपका signal ऐसा नहीं है, हम लोग standard के लेकर चलते हैं, कि message signal zero frequency से start है, अगर question आपको specify कर देता, कि signal ऐसे नहो कर, आपका कैसे है, यह signal आपका lower frequency भी given कर देता आपको, और higher frequency भी given कर देता, तो उस इस्त सारी दिखानी है, वो FM तो इसलिए था, क्योंकि zero से count किया था, उस इस्तिती में, फिर हमें bandwidth consider करनी होती है, ठीक है, हम लोग क्या देखते हैं, maximum bandwidth देखते हैं, उस case में, तो यह बातों को, कुछ बातें ऐसी हैं, जो आपको खुद से याद रखनी है, ध्यान से, ठीक है, च लोगों का, पहला जो red है, यह आपकी significant bit को represent करेगा, ठीक है, first significant bit, यह represent करेगा, second significant bit को, ठीक है, फिर third जो red आपका, यह आपका multiplier होगा, और यह जो आप लोगों का है, यह आपकी tolerance होगी, और gold के लिए हमें option से देखकर भी पता चल रहा है, कि tolerance कितनी होती है, 5% कि होती है, silver ह होता, तो 10% हो जाती, कोई color नहीं होता, तो 20% हो जाती, अब red के लिए, तो पूरा table नहीं ले रहे हैं, सिर्फ कुछ values को लेंगे, कि हमारे पास formula कैसे होता है, BB Roy has, तो इतनी से ही हमारे काम हो जाएगा, क्योंकि red red है सिर्फ, तो यह आपका black, ठीक है, brown, ठीक है, और यह आ आपका red, नीचे orange और yellow होता है, तो यहां से देखोगे, तो this is 0, 1, 2, तो इसका मतलब क्या आपका, कि जो resistance निकलेगा, वो कैसे निकलेगा, पहले red के लिए, 2, second red के लिए, 2, फिर third red के लिए, 10 की power 2, multiply आपका 10 की power 2, और tolerance आपकी, तो this is plus minus 5%, यही तो निकलेगा resistance का value, तो य यह कितना हो जाएगा instrument आपका, यह हो जाएगा आपका, 200 ohm और plus minus 5%, तो 200 ohm है, नहीं है, 2.2 kilo ohm है, तो इसे आप ऐसे भी तो लिख सकते हो, 2.2 kilo ohm और plus minus 5%, अगर silver color होता, तो 10% आजाता, कोई color नहीं होता, तो 20% आजाता आपका, तो यहां जो answer बनेगा, that is option, B हमारा क्या हो जाएगा, right answer हो जाएगा, तो question आपके ISRO के IPRC में 2016 का question है, ठीक है, इतना, और simple सा question था आपका color coding का, ठीक है, कहां पर पढ़ते हैं हम लोग सबसे पहले, यह आप लोग 12th class में पढ़कर भी आए होंगे, 12th और 11th class में आप लोग यह पढ़कर भी आए होंगे, और बाकी basic electrical में तो पढ़ाई होगा, ठीक है इतना, यह color coding को हम लोग पढ़ते भी हैं, हाँ, wife आते ही, पता नहीं क्यों 32 दिखने लगती है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहां से यह और question given है, ऐसा circuit बना हुआ है, यह देखेगा, कि यह इस प्रकार से एक resistance है, यह transistor circuit है, ध्यान से देख थोड़ा सा ध्यान से देखेगा, ठीक है, यह ऐसा एक circuit है, यह transistor दिख रहा होगा, इस प्रकार से यह arrow है, तो यह arrow है, तो इसका मतलब यह आपका emitter है, जहां पर arrow लगा हुआ होता है, वह हमारा क्या होता है emitter terminal, बहुत ही simple सा question है क्या बताना आप लोगों को, कि the figure is called, हमें यहां से खुद से clearly पता चल रहा है, कि यह आपका, भई यह अगर emitter है, यह arrow है, तो इसका मतलब यह emitter है, और यह emitter है, तो इसका मतलब यह collector है, और यह हम लोग जानते हैं, कि base है, तो input आपका कहा से है, input आपका base से, output आपका कहा से है, collector से है, ठीक है, और अगर हम common या ground terminal क की बात करते हैं तो कौन है एमिटर है इसका मतलब यह configuration कौन से आपका this is common emitter configuration कि कौन सा configuration आपका common emitter configuration है तो अपना answer जो बनेगा that is common emitter तो answer क्या जाएगा student आप लोगों का option c हमारा right answer होगा ठीक है तो यह तो बहुत ही basic सा question था simple सा question था में चली अगले question पर आजाईए symbol आप लोगों को पैचानना है तो आप देखते हैं कौन सही से पैचानता है तो जरह ध्यान से देखेगा और पैचानने की कोशिश कीजिएगा ठीके कौन पैचानता आप देखते हैं ठीके जरह ध्यान से देखना किलियरली देख रहे हूंगे ठीक है इसको बताओ जरा फटाबट से हम अपना नाम ही चेंज करेंगे अब हाँ ठीक है उच्छोटे में हमने कावती सुनी थी कि अगर ये नहीं कर पाए तो नाम बदल दूँगा आज वो कहानी ये प्रूफ करने वाले ये अपना नाम ही बदलने वाले बलकि तुम अपना नाम ही नहीं तुम अपना गाउं पता सब कुछ बदल लो ठीक है मोमो खाने वाले आज से रमन का नाम नमन अच्छा और तुम्हारा नाम तुम्हारा क्या रखेंगे चमन क्यों बई दूसरे के नाम पर खुब बोलोगे अपना कुछ पता नहीं रहता कौन सा अंसर आएग option A, option D, जड़ा ध्यान से देखे question को रांसर देने के कोशिश कीज़े सभी student, option D, भई इसे देखकर तो साफसा पता चल रहा होगा कि ये क्या आपका this is capacitor, ये तो clearly visible हो रहा है कि ये capacitor है, और जिन students ने electronics का पुराना course था, वहाँ पर ये बात आपको पढ़ाई थी, ठीके भले introductory part पढ़ाया था पर ये symbol दिखाया था, ये किसका symbol था आपका, ये symbol था आपका, microphone का, ठीके ये किसका symbol था आप लोगों का, this is microphone, तीसरी बात अगर हम लोग करते हैं, तो ये देखकर आपको एक बात समझ आ रही होगी कि यहां से ये इस प्रकार से और ये एक resistance है, तो ये symbol क किसका होता था इस तुनेट आप लोगों का, ये है हमारा potentiometer का, ठीके ये किसका symbol था आपका, this is potentiometer, और last बात अगर हम लोग करते हैं, कि ये इस प्रकार से और ये यहां से, ये किसे represent करता इस तुनेट आप लोगों का, ये था आप लोगों का electrolytic, ठीके ये किस तुनेट आप लोगों का, this is, ठीके ये अगर हम लोग देखते भी हैं, तो ये किस तुनेट आपका electrolytic, ठीके ये आपका electrolytic, ठीके, तो इस हिसाब से अपना answer कौन सा बन रहा है, तो हमारा answer जो बनेगा, capacitor ये गया, ठीके, register गया, ठीके, electrolytic microphone, register नहीं है यहां पर, ठीके, फिर electrolytic coil नह होता है, तो चार option होंगे यहां पर, तो ये आप लोगों का, क्या answer आजाएगा, student, option D हमारा right answer होगा, जो correct answer होगा, that is option D होगा, ठीके, तो ध्यान से देखते रहें, हर एक question को, और समझने की कोशिश ज़रूर करें, for high efficiency of power transfer in a circuit, कि circuit में, अच्छा, ठीके, तो क्या जाएगा, answer देखें, ज़रा question को पढ़िएगा, कि एक circuit में high power efficiency, हमें required, which of the following is correct condition, with internal resistance of the source, कि internal resistance, जो source का होना चाहिए, वो कैसा होना चाहिए, ठीके, तो ज़रा फटापट से answer दीजिए, कि internal source, जो होना चाहिए, वो कैसा होना चाहिए, कि variable register भी बोल सकते हैं, किसको, किसको बोलना है, variable register, option D, equal, symbol का PDF, अच्छा, तुम दोगे या हमें देना है, ठीक, option D, तो क्या instrument आपका, यहाँ पर अगर हम लोग बात करते, equal to the load is, तो क्या का instrument आपका high power efficiency के एक circuit के लिए बात की, यह कब आईगी student आप लोगों की, जब आपका load register और source register कैसा होता, आप लोगों का equal होता है, तो आप लोग जानते हैं, आपकी maximum power transfer theorem को, that is option D, हमारा right answer होगा, तो सभी students, वीडियो को जादा से जादा like करें, share करें, ठीक हैं, यह session आप लोगों का daily, इसी time पर 6 से 8 बजे नॉर्मली रहता है, पर sir की थोड़ा सा तवियत सही नहीं है, इस वज़े से जो electrical का session आगे proceed होना था, वो session नहीं हो पाएगा आज, तो Monday से आप लोगों का normal ऐसी class रहेगी, 6 से 7 आपका electronics का session रहता है, और 7 से आप इसी session में आगे sir आपकी class को proceed करते हैं, ठीक है, तो Monday से करेंगे student class को continue, तो आज के session को हम लोग यहीं पर stop करते हैं, आज की class को हम यहीं पर stop करते हैं, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा share करें, like करें, और questions को एक बार करने की कोशिस जरूर करें, ठीक है, बएड़े आप लोगों ने, काफी लोगों ने wish किया था, काफी student का सायद हो सकता भी हम reply नहीं कर पायोंगे, क्योंकि आप लोगों का message, आप लोगों की calls इतनी ज़्यादा थी, कि हर एक student का reply करना possible भी नहीं हो पा रहा था, तो इसके लिए यहाँ पर आप सभी student का बहुत बहुत धन्यवाद भी, ठीक है, इतना प्यार देने के लिए, इतनी wishes देने के लिए, बाकी बातों को discuss करते हैं अगले class में, तो आज के लिए, thank you students.